हुए ओप्रेंग्स बेगां टू एस्मार्ट लार्ण होग मेरोपेश कुमार आप लोगों के साथ कि ट्रिवानİomra struggling का कि ट्रिवान ट्रिवयगी का क्या सब्सक्राइब एक इसिए कि फर्मूला को देखेंगे जो आपको क्लाश 12 प्सक्राइब कर देखेंगे सबसे पहले जो कि फर्मूला है जिसको कि हम लोगों क्लाश 10 में भी पढ़ा हुआ है तो उससे हम लोग स्टार्ट करते हैं कि सबसे पर्मूला जो मैं ले रहा हूं यह है साइन स्कॉाइट थीटा प्लस को स्कॉाइट थीटा इस इक काफी इंपोर्टेट फर्मूला है इस फर्मूला पे काफी कोश्चन डायरेक्ट आपसे डायरेक्ट यूज हो जाएगा काफी कोश्चन को आपको सॉल्व करने में यहां से आप इनको सेप्रेट भी कर सकते हैं साइन स्कॉाइट थीटा को अगर इस साइट कर दें इक्वाल की तो यह फोला तो यह फोलागों एक्वाल की इस साइन स्कॉाइट थीटा को इस साइट कर देंगी यहां से नकोश्चन स्कॉाइट थीटा इस सब्सक्राइब और यह काफी यूजफुल फर्मूला है मैक्सिमुम कोस्टन में आपको लगब इस फर्मूला का यूज देखने को मिल जाएंगे इसी तरह के से इक और फर्मूले रहें जिसमें से एक है सिर्फ स्क्वाइब थिता माइनस एन स्क्वाइब थिता तो इस स्क्वाइब यहां से आंफिछ स्क्वाइब थिता और प्न इस स्क्वाइब निया है इस फर्मूले से पन ङ只是 क्वाइब पना स्क्वाइब इस स्क्वाइब उसमें जातनुनि में सिसी तरी के स applies बाइलेह को है में देन स्कॉएट स्कॉएट सिटा का बैल्यों यहांसे हमाइट कर जा hij कर लें फूर पोई जैसे कि हम लोग नहीं यहां पर किया हुआ है इस 10 स्कॉर्ट फीटा को यहां से रखने और इस 1 को इस साइट कर लेंगे तो यह हो जाएगा जेख स्कॉर्ट फीटा माइटस गुवर और फिर इसमें राश्ट को इंपॉर्डट फर्मुला है इस टाइप के उपर है पर इस को इस्कॉर्ट फीटा माइटस को स्कॉर्ट फीटा इस को स्कॉर्ट फीटा को जिक सकते हैं कि यह फर्मुला वाद क्लास्टेंग में फट्ट बट सुके होंगे क्योंगी यह बेशिक फर्मूले नहें जो कि आपको आजे को सॉल्ट करने में काफी हेल्फ करेंगे इसलिए मैं इसको लिख दिया हुए अब लोग इसके बाद इंपोर्टेंट फर्मुला देखते हैं जो आपको टुएल्ट एलेवन टुएल्ट बीसी मैथेमेटिक्स के लिए काफी इंपोर्टेंट होंगे त्रिकों की खास करके क्वेश्चन को सॉल्ट करने लिए इसमें से इसको अगरम लोग टाइप वन को थे हैं तो अब टाइप टू के पर मुझे को लोग देखते हैं और अगर इसको अब लोग नाम दे तो इसमें लोग फर्मुला डिसकुस करे यह जाना सम एंट डिफ्रेंस इस और एंकल के जिस भी होगा सम अधिफ्रेंस इस और इंगल जैसे अब दो एंकल ध्यार रहेगा साइन जो एंगल यह दिया हुआ है एक एंगल दिया हुआ है और इसका साइन ए प्लस बी का वैल्यू फाइंट करने मिल सकता है और क्वश्चन को अगर आप सॉल्व करेंगे तो आप इस फर्मुले का आपको यूज़ करेगा तो यह फर्मूला साइन एक प्लस बी इंटू साइन एक एक और चीज़ कर सकते हैं अगर हम दो यहां पे इस एक एक और चीज़ कर सकते हैं that means था जो यह एक है यहां एक प्लेंट को यहां से नहीं को एक फर्मूला मिल जाएगा और साइन कि एफ प्लस टू ने हो जाएंगे थो साइन टू के इप उठाप को अपको साइन ए इन्टू जोगी कोस भी हा और वी एंगल जो है एक इक इक्वल है तो यह आड़ प्लस एक वोजाएगा प्लस एक वोज ए इन्टू आप सबस्वाइब था इसाइब था साइब पी अगैर एकल पी इस इकल टू इपले प्ली स्कॉट तुट क्या लिवेंगे साइब अब इसको अगर आप देखेंगे गोर से तो साइन एक और से तो यह हुआ जाएंगे इक्वल टू टू साइन एक इन्टू और चल भी काफी इंपोर्टेंट फर्मूला है साइन टू एक इक्वल टू टू साइन एक तो पॉस ए इसी तरीके से अब ए माइनस बी का भी फर्मूला बने रहां तो यहाँ पे साइन A माइनस B इन इक्वल टू साइन A इन्टू पॉस बी माइनस पॉस ए इन्टू साइन यह लोग यहाँ लोगों को साइन ए माइनस बी का फर्मूला अब यहाँ पे एय और झेंच अगर इत पॉल हो तो A माइनस A 0 जैन आए और साइन 0 का value positive 0 होता है वी इसमे आपको A माइनस A का तो किस नहीं बन सकता है वब फर्मूले में डारेक्ट साइन 0 का फ़र्मूलों करों भी िक्वलों को तो आप एक फर्मूला आप रिमेंबर करते हैं तो दुसरा फर्मूला आ어दय independent हैं कि इसके बाद इसे स्लोर के ऑस function एक हैं का जेश यहां पर माइनस है और यहां पे पलस है यहां माइनस है और यहां पे प्लस है यहां पे माइनस है और यहां पे प्लस है और यह पे प्लस ता न सिकर्टार एन अभ इसके बाद इससे आगे這是 कि आगे को देखते हैंकुरित A प्लस B का पर फोड़ा तो Cos A प्लस B रिकोल तो हमता है Cos A into Cos B minus sin A into sin B अब इसके बाद यहाँ पर फिर हम दो A or B को इक्वल करदे तो यहाँ पर फिर हम दो मोकुस सा प्लस 2A का फर्मुला में जाएगा A A is equal to B then यहाँ पर आंदो मोकुस प्लस Cos अब अग्ल A और B इक्वल है तो A plus A 2A तो इसको लो K पी बेकोल सकते हैं कि वह जो है कंपाउंट इंगल है और फोटीपिल ओंगल है कि इस को ओने को अम लोग का सकते हैं मूलिपल एंगल का प्रक्राइब करें तो पॉस्ट्व एक्वाइब हो जाएगा और इसी पर्मूले पर पर रखते हैं सिर्फ यह अंगल की वहां फिरी एंगल के उपूट करेंगे तो तीजह जो है इक्वाइब है यह हो जाएगा कोस के माइनस साइब इंटू साइब और इसको अगर आप आएज़ शॉल्व करेंगे तो यह आएगा कोस के स्कुायर एंटू स्कुर्ण करेंगे माइनस sinA एक तो हो जाएगा sin² A यहां से नम्हों को cos 2A का फर्मूला में जाएगा तो हहां हो जाएगा cos² A माइनस sin² अब इसके बाद हम लोग cos A माइनस B का फर्मूला देखते हैं cos a minus b यह इवाल्ट रहता है cos a into cos b plus sin a into sin b cos a minus b के लिए फ़र्मूला होगा cos a into cos b plus sin a into sin b तब आपको यहां ध्यान रखने वाली यहां पर साइन है यहां पर होगा माइनस का साइन और फिल जब यहां पर माइनस का साइन होगा यहां पर बास का साइन यह वालें के टर्प में होता था लेकिन कोस के टर्प में यह पोजित हो जाता है और इसके बाद हम लोग 10 का फर्मूला देख रहे हैं तो 10 10 A plus B is equal to यह हो जाएंके 10 A plus 10 B divided by 1 minus 10 A into 10 B अगर इन सब फर्मूले को अगर आप याद कर लेते हैं तो आपको इर्भर्स प्रिगुरों मैंट्रे में अगर आप इसके बाद यहां पर A और B को अगर हम लोग सेम रखें यानि तुनों value equal हो यहां पर 10 2 A का भी फर्मूला मिल जाएगा और 10 2 A is equal to हो जाएगे जोगी याद यह प्रस से 2 A बजाएगे और 10 A plus 10 A तो यह बजाएगे तो यह होगा 10 2 A का फर्मूला और यहां कर सकते हैं if A is equal to B होगा तो इस फर्मूले से हम लोग 10 2 A का फर्मूला कर सकते हैं तो आपको याद दूनों करते हैं जिससे की आप फर्मूले का यूज कर देंगे जाएगे और जाएगे जाएगे प्रमूले का यूज कर लेंगे इसके क्या होगा तो आप पुर्शन को जट्थे solve कर भाएगे तो इसी तरी के से is called 10 a minus b area, 10 a minus b area, 10 a minus 10 b upon 1 plus 10 a into 10 b, we object 10 a minus b in the formula, 10 a minus b is equal to 10 a minus 10 b upon 1 plus 10 a into 10 b, अभी फ्रेंट्स हम लोगों ने कुछ पर्मूला सम डिफ्रेंट्स, and multiplication of angles पर देखाया है, तो इसमें कुछ और फर्मूले हैं, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक के लिए, इससे कि हमें यह मालूख रहें, कि आपको यह फर्मूला का जो collection है, यह आपको अच्छा लग रहा है, जिसके कारण मैं आप लोगों के लिए और भी फर्मूले को एक जगाए रहें लिए कर देए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और अपने प्रेंट्स में सेयर कीजिए, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लिए और साइट की बेल आइकन को कीजिए कर लिए इससे हमारे सारे वुज़ों के टॉटिपिटिसान आपको सबसे पहले हैं